चुर्णादी, ते लेषल कांग्रस की आज कारेकार्णी की मीटिंग है और मुझे खुशी है कि मुझे आज हाममदर्दित किया है हमारे पदेश अद्यक्ष कॉंग्रिस के अधरम्नी टीस को नियुकूनिया जी जो हाली में बदायक बन कर आए हैं और यहां सब मारे जो कारिकारियतक्ष हैं, पार्टी के पदधिकारी गण हैं और हमारे नम निर्वाचित विधायक जो बाइलेक्षन जीत कर रहा हैं, रूबी कुर्णर साथ, हम सब यहां इकत्रित हुएं, जैसे आप जानते हैं, कि अब लोकसभा के चुनाव बहुत जी जी की भारच जोडो न्यायात्रा चालू हो रही है, और युवाच कॉंग्रेस को बिजमेदारी दी है, राज जी के अलग-अलग छेत्रों में काम करने की, 15 लोग सबाद चेत्र युवाच को स्पेशली फोकस करने के लिए दिया है, मुझे खुशी है कि बहुत जल्द पुनिया जी ने अपने साचियों को बलाया है, यहां चर्जा करेंगे कि आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर किस रणनीति को लेकर जीवाच कॉंग्रेस के साथ ही हम सब मिलकर एक नई दिशा दें पार्टी के अभ्यान को, अकिल बात है कॉंग्रेस कमीटी लगातार बैठ अपने साथी है उनसे लगातार हमारे पार्टी के नेतर बात कर रहे हैं और मुझे खुषी बात कीई कि सभी व्पक्ष की साथी पार्टी obstructionे मन– मनाया है कि हम चुनाओं मिलकर लडेंगे। आज जो हालाद देश में हैं, हम सब जानते दस साल से बीजेपी के सरकार हैं और लगातार जो जनता से जोड़े मुद्दे हैं, चाहे वो महंगाई के हैं, रोजगार के हैं, निवेश के हैं, शिक्षा के हैं, चिकित्सा के हैं, किसानों के हैं उन सम मुद्दों से धान भटकाने के लिए लगातार विजेपी कोशिश कर रही है और मैं ऐसा मानता हूँ कि पब्लिक समझदार है अभी जो अपचुनाव हुए उसमें भाजपा को करारी शिकस्त कॉंगेस पार्टी ने दी और उसके एक संदेश पूरे देश में गया है कि मूल भूत जो हमारे मुद्दे हैं उन से ध्यान नहीं बटकाय जा सकता हमारी कोशिश यह है कि हम लोकसभा के तियारियां चालू हमने करी है राहुल जी की यात्रा से वो एक ऐसी यात्रा है जो लोगों को न्याय दिलाने के लिए करने जा रहे है जो भारजरो यात्रा थी राहुल जी चले करने कमारी से कश्मीर तक उसका प्रभाव है रहा कि आम जन में ये महसूस लोगों को हुआ कि हम जवाब देख कर सकते हैं अब ये जात्रा निकल रही है चुनाव से ठीक पहले ये प्लिटिकल जात्रा नहीं है लेकिन समाज का वो तपका जो वन्चित है जो पिछड़ा है जो न्याई को जहल रहा है जो आखरी पंक्ती में खड़ा है उन लोगों के वाज उठाने के लिए इस जात्रा को निकाला जा रहा है मनिपुर से शुरू होगी 14 तारे को हम सब उसमें शामीर होंगे और अलग-अलग राज्यों में काम बाट दिये गए है मुझे पूरा विश्वास है कि इंडिया अलाइंस जब चुनाव लड़ेगा वह इस गणित को आवियाद रखिए इंडिया अलाइंस प्लिटिकल पार्टी का जो वोट है वो दो तीहाई वोट है 55% वोट इंडिया अलाइंस पार्टनर्स को मिलाता 2019 में और 35% वोट मिलाता है अंडिया को तो जब सब लोग इखटे आएंगे एक नया भिहान चालो होगा जॉइंट रैली होंगी जॉइंट प्रोग्राम्स होंगे और उसी दिशा में युवक कॉंगोस को जम्यदारी दी है उसको हम लोग उनके मदद करने के लिए जहाँ पर आए है और मुझे खुशी है कि अद्यक जी ने इनके सभी साथियों ने पूरे परदेश के निताओं के याँ बुलाया है और जो फोकस तैयारी करनी है उसके हम काम कर रहे हैं बीजेपी के पास अब मुथता को बचा नहीं है बीजेपी ने मान लिया है लोगसभा चुनाओं के अंदर बहुत से सांचनों को चुनाओं वड़ाए विधायक बना दिया है तो वहाँ पर भी तबदीली लेकर आएंगे हम लोग भी अपना सर्वे करवा रहे हैं और जैसा आपने पहले सवाल पूछा था हमेशा से हम लोग चाहते हैं कि नौजवानों को मौका मिले जितने भी नौजवानों को हम लोग ने विधायक बनने का मौका दिया जनता न इसको पसंद किया और अच्छे भूमत के साथ नौजवान लोगों को विधान सभा बेजा हमारी कोशिश रहेगी कि लोगसभा के अंदर भी कोशिश रहेगी कि जादा नौजवान लोगों को मौका दिया जाए क्योंकि देश मदलाव चाहता है देश नौजवानों को प्रात्मित्र देना चाहता है और मद्दाता भी चाहता है कि नौजवान वर्थ के लोगों को आगे हम मजबूत करें जो जीत का क्राइटेरिया है उसके अंदर जो नौजवान फिट होंगे उनको आगे बनाने का काम हम सब मिलकर करेंगे कौन अधिक बच्ची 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 बने पहले बहुत देर लगी है तो सकता कुछ तनाव में हो कि हम देर में क्यों बने है जो पुतकार के बयान आ रहे हैं वो संतुलित नहीं है क्योंकि जो बड़े पत्वरक्ती बैठता है उसको बहुत सोच समझ के बयान देने चाहिए और अभी ऐसे बहुत से बाके सामने आए हैं जब बड़े बड़े पतों में बैठे लोगों के जमान फिसली है या गलत बात बोल गए है उनको बेंदर रगना चाहिए सरकार नही बावे भाग देना है लेकिन हमारे जो बाजपा के वरिष नेता है जुन्होंने पांच साल संगर्ज किया बाजपा के लिए डॉक्तर गिरोडी मेना जी उनको क्या लोग मी लगाए बैठे थे उनको क्या बड़े पद मिलेंगे पद भी नहीं दिया चुमंत्रा ले दिया बाजपा करके बहुत सीमित उनको क्रिशी मंतर ले दिया है उसमें जो बाखी डेपार्टमेंट नहीं दिये तो इस प्रकार में जो यह निरने सरकार और बीजेपी का है लेकिन बहार से जो मैं दिखता है जो मैना दूना नहीं करी थी अपनी पार्टी के लिए उनके साथ जाए नहीं हूँ ऐसा मैं मानता हूं पब्रीक समझ रही है कि आप खुद नया काम लें कर रहे हैं पुरांके कामों को विस्तालिथ करें उनको बढ़ाएं कुछ कम्यां उसको ठीक करें यहाँसरफ नाम Пरिवतन करने से मेसेज जाता है कि आप पतीशोद की राजनीद कर रहे हैं नकरात्मा राजनीद करर रहा ह उसको लोग अप्रिशिट नहीं करते हैं हो गया है विश्व बजार में और भारे सरकार दाम कम नहीं कर रही है आपने लोग हमने बाजे किये हैं देश में 80 करोड लोगों को आप सस्ता बोजन उपलब्त करा रहे हैं और आप कहते हैं बहुत जाते विक्सित हो गए हैं बाजपा कुछ काम करे तो वो योगदान है वो श्रमदान है वो अच्छी नीती है और बाकी पाटिया करे तो रेवडी है मुद्टों पर चर्चा हो मुद्टों पर चुनाव हो हम सब उसके लिए तैयार है लेकिन बावनात तक मुद्टों पर राजनीत करकर वोट बटोरने का काम जो किया जा रहा है मैं समझता हो गलत ह इसलिए मुझे नहीं लगता कि उसे बहुत जादा फर्क पड़ेगा आस्ता का जो विशे है धर्म का विशे है पाठ पूजा का है किसकी किसमे कहां आस्ता है वो वेक्तिके दरने है हम सब बग्मान नाम को मानते हैं मानते रहेंगे लेकिन इसका बीजेपी जिस तरह लाब जो संस्थाएं हैं जो सामधानी संस्थाएं हैं जिस निश्पक्षता से उनको काम करना चाहिए और पप्लिक के अंदर एक विश्वास पैदा होना चाहिए कि ये हमारी न्यायपालिका है हमारा एलेक्शन कमिशन है हमारी ब्रॉक्रिसी है हमारी जूडिशरी है वो निश् आप किसी को न्युक्ति नहीं दे सकते हैं, और आप पतिश का मंत्री बना रहे हैं, आज तक अभी हुआ नहीं है, और हुआ, आयोग ने कुछ नहीं किया, जन्ता ने तो किया ना, तो अंतिम जो निरने हैं, पबलिक का है, पबलिक और मद्दाता इस तरहें रुज़ाने से बहगते नहीं हैं, और सही हो गरत की पहचान करते हैं, तो जन्ता जनारदा नंतिम दिरने करेगी, और 2024 का चुनाव लोगसवा का है, उसमें भी कोई कुछ कर ले, लेकिन मुझे पूरा बिश्भास है, कि इंडिया लाइन्स हम लोग जीत कर आएंगे, और इंडिया को परा